नमस्कार दोस्तों, Pooja Designs and Stitching में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम बैक नेक डिज़ाइन शेयर करेंगे आपके साथ। अगर डिज़ाइन अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को subscribe कर लें। तो ये देखिए, ये फैब्रिक जो मेन फैब्रिक है और इसको मैंने कट कर लिया है लाइनिंग को, राउंड शेप Matka Gala हमने यहाँ पर बनाया है। देखिए, तो मैंने इसको कटिंग पहले ही कर लिया था। थर्टी एट साइज़ पर हम ये ब्लाउज़ बना रहे हैं। तो ये देखिए, इसको अटैच करते हुए छोटे छोटे कट्स लगा देंगे और इसको पलट लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से पलटने के बाद किनारे वाली सिलाई हम यहाँ पर लगा देंगे। ये देखिए, इस तरीके से नेक की कटिंग का आगे का जो वीडियो था वो थोड़ा सा रिकॉर्ड नहीं हो पाया, इसलिए मैं आपको डायरेक्ट कटिंग करके यहाँ पर बता रही हूँ। और कटिंग तो मैंने कई वीडियो में आपको बताया हुआ है। तो ये देखिए, इस तरीके से अटैच कर लेंगे और चारों तरफ से जो मेन फैब्रिक है और लाइनिंग को अटैच करके बिल्कुल फिनिशिंग के साथ इस तरीके से कट कर लेंगे, जैसे मैंने यहाँ पर कट किया है। देखिए, अब हम यहाँ पर piping लगाएंगे और ये उससे पहले बैक साइड की जो टक्स होती है एक एक इंच की हम रखते हैं, वो मैं यहाँ पर लगा के और इसकी जो कमर पट्टी है उसको भी लगा लेंगे। तो डिज़ाइन से पहले आप कमर पट्टी और बैक साइड की जो टक्स होती है उनको लगा लें। कई बार जो डिज़ाइन है वो थोड़ी सी चौड़ाई में ज़्यादा होती है या उसमें ये टक्स आ जाती हैं तो हम बाद में नहीं लगा पाते, इसलिए आप इस तरीके से पहले बिल्कुल पूरे पार्ट को फिनिशिंग कर लें। और ये देखिए, नीचे की साइड पलटते हुए इस तरीके से कमर पट्टी यहाँ पर लग गई है। ब्लैक गोल्डन कलर का ब्लाउज़ है ये। और ये देखिए, मैंने यहाँ पर गोल्डन कलर का ये फैब्रिक लिया है। फैब्रिक मैंने ये रूबिया में लिया है क्योंकि जिसका भी है उनको दूसरा फैब्रिक चुभता है, मैंने इसलिए इसकी piping लगाई है। ये देखिए, और अब इस पट्टी को हम फिनिशिंग के साथ कट कर लेंगे, बिल्कुल बराबर बराबर मार्जिन रखते हुए तैयार कर लेंगे। इस तरीके से क्या है कि piping बहुत सुंदर बनती है और बिल्कुल गोल बनती है। अभी देखिए, piping इस तरीके से हमने बना ली है, पूरी पट्टी यहाँ पर कट कर ली है। अब मैं इसको देखिए उल्टी साइड से लगाऊंगी, आप चाहे तो सीधी साइड से भी लगा सकते हैं, बट मैं आपको इस वीडियो में इसलिए कह रही हूँ उल्टी साइड से। अगर आप उल्टी, अगर आपकी जो piping है उसको कहीं से मोटी कहीं से पतली इस तरह की प्रॉब्लम आती है तो आप इस तरीके से अटैच करके देखें, आपका जो ये प्रॉब्लम है वो ज़रूर सॉल्यूशन होगा उसका। क्योंकि इस तरीके से आपको बैक साइड में पता होता है कि आप कितना कपड़ा मार्जिन में दबा रहे हो, और बिल्कुल बराबर बराबर कपड़ा हमारा यहाँ पर मार्जिन में दबता है।
इसलिए जो piping होती है वो बिल्कुल बराबर बराबर आती है। और फिर भी कहीं से आपकी ज़्यादा कम ज़्यादा सिलाई में आ जाती है तो आप उसको बिल्कुल फिनिशिंग के साथ कट करके और तैयार कर सकते हो। मैं आगे आपको बताऊंगी अटैच करने के बाद कि किस तरीके से आपको कट करना है। ये देखिए पूरी piping को इस तरीके से हमने कट कर लिया है और इस तरीके से नाखून से प्रेस करते हुए piping को अच्छे से सेट कर लें। देखिए अब मैंने बिल्कुल कम मार्जिन रखा है, मैं इस तरीके से मोड़कर चारों तरफ सिलाई यहाँ पर लगा दूंगी। बट आप अगर आपके कोई प्रॉब्लम आती है तो आप देखिए इस तरीके से आप और भी पतला इसको बना सकते हैं और जितना पतला आप कट करके रखोगे उतनी पतली आपकी piping यहाँ पर बनेगी। तो मेरा बिल्कुल सही मार्जिन है, तो मैं यहाँ पर पट्टी को पलट लेती हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पर इतनी ही मोटी piping रखनी है यहाँ पर। ये देखिए piping को इस तरीके से मोड़ते जाएंगे और पूरी piping हम यहाँ पर बना लेंगे। ये देखिए piping को सेट करते जाएं और बनाते जाएं। इससे क्या है कि piping में आपके बिल्कुल बल नहीं होगा और कहीं से भी कोई छोटी बड़ी नहीं होगी। आप लास्ट में देखना कितनी सुंदर piping बनी है। यहाँ पर मैंने किसी डोरी का यूज़ नहीं किया है। कस्टमर की डिमांड पर हमने ये piping बनाई है और वो भी कितनी गोल है वो अभी आप इसमें वीडियो में देखना। तो ये देखिए piping लगा ली हमने और कितनी अच्छी एक जैसी piping बनी है, बिल्कुल गोल। अभी डिज़ाइन के लिए मैंने गोल्डन फैब्रिक तीन इंच का कट करके इस तरीके से फोल्ड किया है और पूरे पर हमें इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है। और साइडों में जो भी बचा हुआ है उसका धीरे धीरे कटिंग करनी है। और ये देखिए पट्टी को फिर अच्छे से फिनिशिंग का के साथ इस तरीके से तैयार कर लें और फिर हम यहाँ पर बना लेंगे। बिल्कुल बराबर बराबर फोल्ड करते हुए बनाएं फ्रिल, कोई छोटी कोई बड़ी इस तरीके से ना बनाएं। ये देखिए पूरी को हमने रेडी कर लिया है। अब मैं यहाँ पर पौने एक इंच पर निशान लगाऊंगी, तो piping से पौने एक एक इंच पर पूरे राउंड में निशान लगाना है।
ये देखिए चारों तरफ हमने यहाँ पर राउंड में निशान लगा लिया। अब निशान हमने इसलिए लगाया है ताकि आपको ध्यान रहे कि कच्छे से उसके ऊपर ही हमें फ्रिल को अटैच करना है। जो ज़्यादा एक्सपर्ट है उनको तो आइडिया रहता है, बट जो बिगनर्स हैं उनको कहीं कम ज़्यादा फैब्रिक हो जाता है, इसलिए आप इस तरीके से निशान लगा लें ताकि आपको सिलाई में आसानी रहे। ये देखिए पूरे को इसी तरीके से अटैच करना है। तो फ्रिल हमने यहाँ पर अटैच कर ली है, ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब इसकी साइड में चारों तरफ जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होता है उसको आप ये देखिए इस तरीके से कट कर दें। और कट करने के बाद बिल्कुल फिनिशिंग से तैयार हो जाएगा। और उसके ऊपर इस तरीके से मैं लेस अटैच कर रही हूँ। और दूसरी साइड भी हमें सिलाई लगाकर दोनों किनारियों पर लेस पर सिलाई यहाँ पर लगा लेनी है। तो इस तरीके से देखिए बैक पार्ट है ये, तो ये काम हमारा यहाँ पर रेडी हो गया। अब हमें जो बीच का ये पार्ट लेना है जो हमने कटिंग में निकाला था, और इस तरीके से इसको कट कर लेना है। ये देखिए जैसे मैंने आपको वीडियो में दिखाया है। और ये इस तरीके से हम एक कट रखते हुए कट कर लेंगे। देखिए जैसे मैंने आपको वीडियो में दिखाया है उसी तरीके से कट करने के बाद ये इसको पेस्ट कर लेंगे लाइनिंग के फैब्रिक में। जो भी कोई आपका दूसरा फैब्रिक हो उस पर आप पेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये बैक साइड में चला जाएगा और दिखेगा नहीं बिल्कुल भी। ये देखिए, और अब छोटे छोटे से कट लगा कट लगा लेंगे चारों तरफ। और ये देखिए पलट लेंगे। ये देखिए इस तरीके से पूरे पर सिलाई हमें को यहाँ पर लगा लेनी है।
इससे दोनों कपड़े एक साथ अटैच हो गए हैं। अभी देखिए हमें पट्टियाँ लगानी है गोल्डन कलर की और सेंटर इस तरीके से ले, सेंटर का थोड़ा ध्यान रखना है। और इस तरीके से लंबी लंबी पट्टियाँ हमने यहाँ पर बना ली हैं। ये देखिए इनकी चौड़ाई मैंने तीन इंच रखी है, डबल फोल्ड में ये डेढ़ इंच ही रह जाएंगी। इस तरीके से हमने पट्टियाँ बनाई है, सवा से डेढ़ इंच तक आप यहाँ पर बना सकते हैं। और बारीक भी लगाना चाहें तो और भी पतली पट्टी बनाकर लगा सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए तिरछे में हम इनको अटैच कर देंगे, जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं। इस तरीके से सारी पट्टियों को तिरछी तिरछी लगाते हुए डिज़ाइन को तैयार कर लेना है। ये देखिए सारी पट्टियाँ लगा के तैयार कर लिया है और जो बीच का डिज़ाइन है उसको भी रखकर इस तरीके से निशान लगा के इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। देखिए और पिन लगा लेंगे चारों तरफ। पिन लगाने के बाद ये देखिए स्टार्टिंग से पक्का कर लेंगे इसको। पक्का करने के बाद बिल्कुल जो हमारी piping है उसकी जड़ों में सिलाई लगाते हुए चारों तरफ से इस डिज़ाइन को अटैच कर लेंगे। piping के ऊपर हमें सिल-, सिलाई को बिल्कुल नहीं लगाना है, इस बात का ध्यान रखें, नहीं तो बहुत भद्दा हो जाएगा। piping की जड़ों में सिलाई लगाते हुए पूरे डिज़ाइन को यहाँ पर अटैच कर लेना है। ये देखिए लास्ट में भी हम इसको यहाँ पर थोड़ा सा पक्का कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से डिज़ाइन हमारी यहाँ पर कंप्लीट होती है। और जो बांधने वाली डोरी है वो भी मैं यहाँ पर सिंपल जो लटकन होती है वो बनाकर यहाँ पर लगा लूँगी। और एक्स्ट्रा जो ये बैक साइड में जो फैब्रिक है उसको कट कर देंगे और इंटरलॉक चारों तरफ हम कर लेंगे। बीच में चाहो तो आप एक छोटा सा फ्लावर भी लगा सकते हैं। इस तरीके से देखिए डिज़ाइन कंप्लीट होती है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगा तो लाइक शेयर करें, चैनल को subscribe करें। THANK YOU FOR WATCHING.